नमस्कार, आज की खबरों में हैं, आठवी ओल इंडिया बुशिकान कप कराटे चेंप्रेंशिप में राची को मिले आठ पदक दून पबलिक स्कूल धनबाद में दो दिवसिय कराटे चेंप्रेंशिप का आयोजन किया गया जो 13 और 14 अप्रेल 2014 बिस को आयोजन किया गया इस आयोजन में राची का प्रतिनी धित्वक्तर ने कराटे प्रशिक्छक सेंसाई राजेश कुमार चौधे के अगवाई में किट्स कराटे क्लब सींग मोड की टीम भागलेने धनबाद गई हुई थी ग्राची के खिलाडियों की टीम ने बहुत ही बहतर प्रदर्शन करते हुए पदकों की लाइन लगा दी ग्राची के सभी खिलाडियों ने पदक प्राप्त किया इन खिलाडियों में जिसमें काश्विक्री को श्वर्न पदक मिला तो वहीं शिवांस को रजक पदक तथा रीवागीरी, वशिकी, काव्या, और नौ, स्रीजन, लक्ष को तांसी पदक पाप्थ हुए खिलाडियों के बहतर प्रदशन को देखते हुए, कराटे प्रशिक्षत सेंसाई राजेश कुमार चौधरी ने बच्चों के बहतर भविशी के लिए शूप प्राम नाये दी, एवां उनके माता पिता को भी बच्चों की जीत के लिए बदाये दिया राची के इन बच्चों ने बहतर प्रदशन करते हुए, आठ खिलाडियों ने आठ प्रदक राप्तर राची का नाम पौशन किया सबी खिलाडियों ने अपने अपने श्रेनी में बहत ही बहतर इन खेल का प्रदशन किया प्रशिक्षक राजेश कुमार चौधरी बच्चों की इस काम्यावी से बहुत खुश है और उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में इस खेल में पैस को मौजूद है और बच्चे इस खेल के जरीए शारिरिक और मांसिक तौर पर मजबूत बनते हैं इसलिए सभी मातापिता को अपने बच्चों को आत्म शुरक्षा के लिए या शिक्षा देनी पहदी जरूरी है और इस खेत्र में आप अच्छे खेल का प्रदशन करते हुए भाविश्य में भारत का भी प्रतिनी धित्व कर सकते हैं अपनी छेत्र के खबरों को सुनने के लिए जूड़े रहिए हमसे जन्मा नियूद 76 आप देख रहे हैं जन्मा नियूद 76